हैं, लेकिन मैंने खरगोश भी नहीं पाल रखे। दीदी लड्डू गोपाल अगर काले पड़ जाएं तो कैसे करें, कैसे चमकाएं? लड्डू गोपाल को व्हाइट कलर का एक चंदन आता है जिसको गोपी चंदन कहते हैं। गोपी चंदन से आप लड्डू गोपाल को आ, गोपी चंदन से लड्डू गोपाल को पूरा लगा दीजिए, गोपी चंदन चारों तरफ लगा लीजिए, उसके बाद लड्डू गोपाल को स्नान करा दीजिए, लड्डू गोपाल एकदम चमक जाएंगे। नहीं तो आप थोड़ा सा दही से लड्डू गोपाल को स्नान कराइए रगड़ रगड़ के, लड्डू गोपाल उससे भी चमक जाएंगे। दही में थोड़ा सा नींबू मिला लीजिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं। हम्म एकादशी की पूजा विधि मैंने आपको बता दी है। बेटे का पढ़ाई में मन नहीं लगता, वो भी मैं आपको बता चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप ले लीजिए। दीदी चंदन सिंगार डेली करना जरूरी है? चंदन सिंगार डेली करना जरूरी नहीं है। मेरे जो लड्डू 21 दिन की चंदन यात्रा होती है जो कि अक्षय तृतीया से प्रारंभ होती है, अक्षय तृतीया से लेकर 21 दिन तक लड्डू गोपाल को डेली चंदन लगाया जाता है। और ये भी जरूरी नहीं है कि आपको डेली लगाना ही है, ये भी कोई जरूरी नहीं है। मैं कभी कभी अपने लड्डू गोपाल को चंदन का तिलक लगा देती हूँ, कभी मैं केसर का तिलक लगा देती हूँ, कभी रोली का तिलक लगा देती हूँ। वैसे मैंने श्रृंगार कर रखा है, परमानेंटली श्रृंगार भी अपने लड्डू गोपाल का कर रखा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो जरूरी नहीं है कि लड्डू गोपाल को डेली आप पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक चंदन लगाओ, ये जरूरी नहीं है। लेकिन हाँ, मस्तक पे चंदन लगाना बहुत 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 ज़्यादा जरूरी होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं जो आप लोगों ने मुझसे पूछा था। एकादशी के दिन समा के चावल खा सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं खा सकते। चावल चावल एक समान होते हैं, समा के चावल चावलों के बीज होते हैं। तो एकादशी के दिन चावलों की बत्तीस वैरायटी होती है, उसी एक वैरायटी में समा के चावल भी आते हैं, ठीक है। तो एकादशी के दिन समा के चावल नहीं खा सकते, एकादशी के दिन साबुत दाना नहीं खा सकते। एकादशी के दिन आप देखिए आलू खा सकते हो, कोई भी फ्रूट्स खा सकते हो, घी की सब्जी खा सकते हो, कद्दू की सब्जी खा सकते हो, टमाटर खा सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप एकादशी के दिन खा सकते हो। किसी ने मिथ्य फैला रखा था कि अमरूद नहीं खाना चाहिए, ये सब गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने तिवारी जी दोबारा क्वेश्चन पूछिए पूछिए, पता नहीं कहाँ चला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कल से एकादशी का व्रत शुरू कर सकते हैं? अगर आप मेरी एडवाइस लोगे तो अगले महीने जेठ मास में आने वाली है मो आने वाली है निर्जला एकादशी, उस दिन से आप व्रत स्टार्ट कीजिए। दो एकादशी की और बात है, कल एक और, उसके बाद जेठ मास की निर्जला एकादशी आ जाएगी। और निर्जला एकादशी की तो अपना एक अलग ही महत्व है। अगर आप नया व्रत स्टार्ट करने की सोच रहे हो तो निर्जला एकादशी से प्रारंभ कीजिए, उस एकादशी से अच्छी कोई भी एकादशी नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। दीदी अगर कोई दीदी ये तीर्थ क्या है? ती, दीदी ये तीर्थ क्या होते हैं? जो तीर्थ स्थल होते हैं, जो तीर्थ स्थल होते हैं उन्हीं को तीर्थ बोलते हैं। जो तीर्थ स्थल होते हैं जैसे केदारनाथ हो गया, बद्रीनाथ हो गया, वृंदावन हो गया, यही तीर्थ स्थल है। उड़ीसा उड़ीसा जगन्नाथपुरी हो गया, यही तीर्थ स्थल है। लेकिन आ, मैंने पद्म पुराण में ऐसा पढ़ा है कि आ, अगर आप वृंदावन चले जाते हो तो आप सारे तीर्थ स्थल का फल पा लेते हो। क्यों पा लेते हो? क्योंकि श्रीधाम वृंदावन ऐसी जगह है, यहाँ पे सारे तीर्थ स्थल खुद ब खुद आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तिवारी जी आपको दोबारा क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, मुझे पता नहीं क्या हो गया। एकादशी के व्रत तीन चार साल से रख रहे हैं, ये बताइए कि हम आगे कंटिन्यू व्रत कर सकते, क्यों नहीं कर सकते? मैं तो पता नहीं कितने साल से व्रत रख रही हूँ, मुझे अभी तक याद भी नहीं है कितने साल हो गए मुझे व्रत रखते हुए, और बिना किसी कामना के मैंने व्रत रखा था। तो और और भी मैं आगे कंटिन्यू करूँगी। हाँ, इफ़ इन केस जब मैं आप लोगों को मौसी बुआ बनाऊंगी तब मैं थोड़े दिनों तक के लिए व्रत को लीव करूंगी, और नहीं तो मैं व्रत को कंटिन्यू करूंगी। और अभी भी मैं व्रत रख रही हूं, और आप लोग एकादशी का व्रत कंटिन्यू जब तक आपके शरीर में सामर्थ्य है। जो एकादशी का व्रत है ना, वो महाव्रत है। संपूर्ण जगत के व्रतों में सबसे सर्वोत्तम व्रत जो बोला जाता है वो एकादशी का व्रत बोला जाता है। एकादशी का व्रत सबसे अच्छा व्रत बोला जाता है। तो आप एकादशी का व्रत अवश्य और अवश्य रखिए। और तो चलिए अब मेरी संध्या वंदन का भी समय हो गया है, आपको मेरे को वीडियो यहीं पे विश्राम देना पड़ेगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो।